सबी को गूर्णिंग कुछ मैं समझता हूँ कि से लेवस को लगवग लगवग कंप्लीट होई गया है कोई खास टॉपिक बचा नहीं और कुछ छोटा मोटन बचा होगा तो आप इस लाइक है कि अब मैं सीधे से कुछ ऐसे ही कही से रेंडम सेंपिलिंग से आपको कुस कुस्टन्स डिसकस करना चाहता हूँ तेउटिकल हो या इस्परिमेंटल हो पहले आप से पुछूँगा तब मैं उसका सॉलूशन बता हुआ अब जैसे कि यह कुस्टन लिखा हुआ है कभी कभी लेंवज प्रॉब्लम आपको दिखा हुआ है जिसमें दिखा हुआ है एक भूप रेडियस बन मीटर है एक भूप रेडियस बन मीटर है एक भूप रेडियस यह कुस्टन हमें पुछा तो नहीं बंदेशन एक भूप रेडियस बन मीटर कितने लोग इसका मतलब निकालेगी है क्या मतलब क्या हुआ इसको हम किस तरीपे से मानें एक रिंग के रूप में बाग लें प्रूप को क्या इसके रूप नावाँए रिंग बस यह और को इसके बाद बाद इसके बाद आप कर लेंगे रेडियस इननोंने वन मीटर कह दिया है मास की बाद गेंड निकालब और यह दिदारी है कि रोलिंग अलॉंग है वरिजोंटल सर्फेस पर रोब करता है इक है इस सेंटर ओफ मास है वेजोसिटी आप 0.2 मीटर पर सेंट तो सेंटर ओफ मास की वेजोसिटी है वो है 0.2 मीटर पर सेंट इसका मतलब नहीं दीपे दीपे लोड़ा रहा है नहीं तो मतलब निकला 0.2 मीटर पर सेंट से आगे की वो बढ़ना भारी है पौर्ट एक मीटर पर रेडियस बहुत बड़ी होता है है ना दाइमिटर तू मीटर होता है तो स्टॉप इप वोड़ा पर सेंट अब इसके आंसर कोई भी लिखे जा सकते है तो इसका फंडमेंटल कोई बताएगा कि कैसे सॉल्ट कोई क्या आप सॉल्ट कर पाएगे बहुत सिंपल सामी बेसिक बताएगे कि कैसे किस एक्रोश से आप इसको सॉल्ट करेंगे कौन बताएगा मैं पूछूंगा नहींगे आपको संपोज करते हो किसी को कड़ा करतो तो जानते हुए भी बोल नहीं पाते हो इने दी में बड़े हो जाएगे किया आइडिया लेगा है के से अवरे होन इने लॉलिंग मोशन का जो असली होती है कंडिया डियूड मोशन आप पड़ रखता है आपने क्या पड़ा है कममाइब बोसक्रों आप टर्नसलीजर एंड रोटेसर कि छो एन चका पासम Walker दा आते है इंड इसनियुंग होग अब इसको stop करना है वर्क इनर्जी तेमन क्या करती है कि अगर आप पोर्स लगाई दिए तो लॉक होता है तो जो वर्क डन है और इसमें वेलुसिटी भी चेंज हो जाती है तो अब इसको stop करेंगे तो पहले यह थी और दूसरी बार में क्या कानिटी के नर्जी होगी यहां पे जीरो स्टॉप का मतला जीरो तो जितनी ही कानिटी के नर्जी आपकी निकल के आ रही है इतना ही आपको वर्क करना पड़ेगा तो आपको सीदे सीदे दोर में के लिए यही प्रेक्ट करना पड़ेगा ड़ू ही को सीदे सीदे आपके हाँ ड़ू लिखी के और उसमें आप नर्जी कर सकते हो वहाँ एम जीरे के लिखो कि कितना मास के बताया है और अगर हो है तुमारी मुव यानि कि रिंग रूमा तो उसमें के स्पेर अपॉन आर स्पेर की वैल्यू कितने लोग को रटी है पताएंगे आप इनके पर टू अ तो गार गया कि आम के स्पेर इंपर टू मरस्पेर र्म की ऑब स्पेर हो गया तो एम प्लस खुए आप इसको केश्का परिट हम तो 0.2 से 0.2 से यह दो डेसिमल अटाएं यहां टीपावार 2 हो गया है। अब देखे 2 इंटू 2 इंटू 1 प्लस 1 इकोल टू तो कितना हो गया 8 लेकिन 8 2 कैंसिल कर दी है 2 इंटू 2 बस सिर्फ बचा गया है। तो 4 इंटू 10 इंटू 402 हो गया बस तो इसका आंस्वर यहां पर ABCD में कहीं लिखा होगा 100 इंटू 5400 इंटू लिखा हो सकता है। है ना 5002 लिखा हो सकता है 6002 लिखा हो सकता है। तो सबसे बड़ी चीज है कि आप प्रॉब्रम को स्माल करना जानते हों बेसिक एक्दम करिया तो सबको यह प्रॉब्रम समझ आगए कि नहीं। यहां इस तुस्चेज में दो बात हैं। मैं समझता हूं as an student, मैं अपने आपको जो हमें आता है यह बताना इस समय ज़रूरी नहीं होता। आपको कितना आना चाहिए यह हम जानना चाहिए। कि जो हिंदी मीडियम बाले होते हैं लूप तो जानते हैं लेकिन गूप नहीं जानते हैं। फोड़ी सी भासा बद्री हुई लिखती उसमें। लेकिन हाला कि पेपर हिंदी इंग्लिस दोनों में मिक्स में चपता है। तो हिंदी मीडियम बाले को बच्चे संगें। तो हिंदी मीडियम में जो पेपर वही कुस्चन से लिखा होगा। जैसे कुस्चन 14 इंग्लिस में वर्जन में होगा। तो साथ में 14 हिंदी वर्जन में होगा। उनके लिए यह है। ठीक है। दूसरी चीज यह है कि जितनी भी आप में बेसिक पड़े हैं। इसमें क्या बेसिक लगा। कि रोलिंग मोशन हो रही है। रोलिंग मोशन में जो टूटल काइनडिक इनर्जी होगी है। बने टांसलेशनल प्लस रूटेशनल तो उसका सीधे डायरेट दो हिस्सों में कर्पूरेट करने के बजार एक ही फॉर्मुला होता है। यह गोल कर रहा है इस वर्वसिटी से। इसका मतलब उनिफॉर्म बोसर में है। अब इसको हमें रोकना है। तो रोकने के लिए हमें वर्क अचाहिए। और वर्क अनर्जी तेवर हम क्या कहती है। चेंज इन कानेटिक इनर्जी इकवा टिए इन यहीं होगी या। समझे आगया। तो अचैनि करना दोगालों 3 समय कंगे लेहएए, नुच्रश ट्रॉर रहीं, नुच्ना दोगालों सुख आयों कि अधर दोगए लोगा रहा है। अगर आप इसको इस एक्सेस में लोगे तो इसमें इंफ्लूट जो ट्रांसलेशनल पार्ट है अपने आप हो जाएगा ये फॉर्मुला फाइनल में है रोलिंग सा दब में लिखती आए एक एक बोलिंग और इसमें आपको टेंजेंग के वाउट अपने आप हो जोगा इसमे आपको कर्फूजर नहीं करता है जब मैंने पढ़ाया था साइब कुलास में चाही रहे है इसकी ऐसी दिक्कत आई है कहिए तुम्हें डिराइब करता हुआ तो इस टॉपिक पर कुश्चन जरूर आप है यह आपने देख लिया होगा चौन पेपर में अगर आपको पर्ट अलबरती है उससे रिलेटेड भी कुश्चन है कि वह इसमीर रहे हैं डिस्क है यह रोल करते हैं तो क्या होता है इससे रिलेटेड भी कुश्चन उसमें हो सकते हैं त Double Rogue वाला भी एकाद कुश्चन कहिए तुकर दूँ prediction हो तूँ अगर आपकी requirement वroot दूच अनिता छोड़ एक्टम क्लियर होंके पूछिय। ये एक्टम एक्टम नुखियर होगे कुछंट। अब प्लस इसमें तो आप ये लेते हो एक्सलों किसें कौन सी सेंटर से पास बने पाली एक्सलों से लेकिन अगर आप डायरेक्टली ये वाली लेते हो तो फिर ट्रांस्लेशनल कुछ साथिक नहीं देखा तब आप सीड़े सीड़े जो आप मिकानों पे आप आप सmez आप ये सजार ये हैं है तो उसमें जब मेंट अंगरा लोगा है तो ये वाला नहीं होगा है है तब भी एक वाल मना हो इसलिए पए जिए मैंने आपको वाल मेंगया Lakshma क्लास में नहीं होगे या चो नहीं पाएगे क्लास का मैं वीडियो नहीं देखा होगा तो उस समय तो सहिद आफनाइन क्लास बुटी है ना किसलिए इसको लोगों को वीडियों के हुप में देखने है ना इसके टाइम देश्म ना टिया है करता हूं इसमें बहुत अच्छा कुश्चन हमको नहीं दिख रहा है रोटेस्टनल मोशन में इससे कोई कुश्चन लेता हूं राइट इसे बाड़ी मोशन है पड़ेगा हूं हाँ इसका प्ले लेते हैं हम लोग इनकलाइन प्लेंट प्लेंड में मोशन वाला एक कुश्चन लेते हैं चलिए यह लेते हैं अभी फिलाल मैं सौड लेता हूं मुछ हम कुश्चन से वीडियो डादे हैं यह बादे इसे लेते हैं यह है एक कुश्चन जिती छोटी संध्या वाजे होते हैं तो पेपर पी जादा है यह बाद स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट बाद आपका सब्सक्राइब के रोज रामों के थर्टी डिग्री इंप्लाइन के यह कुश्चन चलाने में उसको तो ताइम किता लगेना यह कुश्चन कैसे निकल सकता है ताइम को कोई आइडिया थे हम लोग एक्सिलेरेसे निकाले कुश्चन रोज यह साइबगीटापोनफ फिसके पडार। अब दैखें इसमें जो के स्केर अपोन बाद इतायक हों धुट्टन होता है इतना होता है? साफ़ास तो यह हो जाएगा G sin जा अपोन 1 plus 2 by 5 यह 2 by 5 यह 5 by 5 से G into sin 13 by by 2 3 by by 14 G होगे अब आपको 10 निकारना है इसमें क्या रिक्वों के रेसे से चालू कर रहे हैं सीदे बर्गोरा दंगर आएगा S equal to A A T Square प्रसे तो U T plus A T Square होता है तो U 0 होने की बेरे सेंटी स्कूली नहीं तो T निकारना है पर्ड़ कुछ 2S by क्या आपको डारेक्वों को दिया है या समझते हैं सब लोग 2S equal to A T Square यह T Square by पर्ड़ 2S by A यह T equal to 2S by A तो 2 in 2 2 14 upon 5 upon 14 उपरी जला गया नुप लगा इंटू 3 माने 9.8 ठीके 14 14 का एक 14 बाहर आगया 9.8 से इसको 20 कर सकते हो 5 से इसको 4 कर सकते हो कर सकते हो तो 4 का बाहर निकल आएगा ठीके और अपो 98 हुआ है ना 5 4 अब इसका देखे 2 तो यह 49 49 पर से भी बाहर आ जाएगा तो यह 2 हो गया 2 रूट 2 आएगा सेकेंड 2 समद गया है तो में चीज है कि प्रॉसेस आपने क्या किया एक्सिलरेशन का यह फॉर्मॉला आपको रटा होना चाहिए बाडी को पहचानेए बाडी को पहचानना जरूरी होता है कि अगर सॉलिड स्पियर है जब बोले ना तो सॉलिड स्पियर पाहना अगर जैसे फुर्मॉल वगरा बोल देता है तो वो सेल होती है इस्पेरिकल सेल अगर है तो उसका मुमेंट डोपिनर्सिया का फ़रूला कुछ और होता है तो कोई मताएगा कोई मताएगा मुमेंट डोपिनर्सिया ओफ इस्पेरिकल सेल और इस्पेरिकल सेट, बताएं, कौन बताएं लग, सब्लक्स सहमत हैं, क्यों, अब अगर 3 स्पेर अपना और स्पेर आपको निकालना है, तो जनल वामुला M K Sphere होता है, वो 2 by 3, 2 by 3 M R Sphere करोगे, M N P N तो K Sphere अपना R Sphere करोगे हो, इसने 2 by 3 आएगा, ये धना है, अगर हालो स्पेर है, हालो स्पेर का मतनब है कि मोटा अंदर से है, उसमें इंटर्नल रेडियस यह निया, आंत्रिक रिचिया भी है और, एक्सेर्नल रेडियस भी है, तब फॉर्मूला कहा है, ये सब आपको प्रेक्टिस करनी पड़ी दिया कहले है, इसने जानकी उसके आपके साथ यह कर रहा हो, खिक है न, तो ये हुआ जाके, 2 by 5 M, बोलो फॉर्मूला, 4 M, ये वह स्केर के लिए, जिसकी इंटर्नल रेडियस आपकों है, एक्सटर्नल रेडियस आपकों है, आए फार इन्हें पावर माइनस और दिपावर फार इवाइट पाई है यह फोटना है अब अगर एंटे स्वैर के बराबर पर भूगे इसको एम अगड़ेगा तो पेस्वैर अपना आउस्वैर जो इपागा तो तो निकाना मुझ्द है सीदे सिदे इससे कैडिवेट करना सब्सक्राइब करता है तो कि सिंगे लाग नहीं है अगर सिलिंडर उड़क रहा होता तो के स्वेर अपना रिस्वेर क्या था यह फास्ट प्रेक्टिस के लिए इस नेविल पर आपनो जाना पर और सॉलिंडर आप सिलिंडर का मुमें प्रेक्ट प्रेक्ट के लिए अगर के लिए अगर के लगाना है आप तो मोटी इस्वेर आपनों पर आपनों करी तो कुछ नहीं कि अपनों पर वार नहीं है अच्छा बहुत सारे objective questions इस तरीके के भी आपको भूप में देखने को दिले ही, कि किसी body का momentum की दर्सिया ही ही वो चैनुआते हैं, जैसे solid cylinder ही है, है न, ये access of rotation है, आपने हाँ हैं, आपने हाँ हैं, आपने हाँ हैं, तो पढ़े हैं, लेकिन access of rotation ये हैं, perpendicular to the length of the cylinder, और passing to the center of mass, तब क्या formula है, ने, ml square by 12 को होगा, ये वाँ सही है, लेकिन ये उसके लिए होता है, rod के लिए, ये ml square by 12 के अलावा, उसके कुछ नहींदा हैं, आपने deviation करके भी देखना हैं, तो ये चीजें आपको learn करनी हैं, ये ही सब question बनते हैं, और अगर हमें इसके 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 लिए पोज़े गए, तो फिर आपको ये बहुत जोड़ना पड़ेगा, अच्छा, एक बाद मैं पूछना चालता हूँ, नियसे रुणेवी L Он के सब अबट होगीा बहीं जोड़ना अपड़ेगा, ये हमन्ह सब लिए लिए बहोगी एकह जालता हूं, अक मैं मैं पूछना चाहता हूं इस पर चूप गए फिर वह एक्जाम्री रटी करके आऊगे आप इसको आई एक्स और आई वाई मान रें चुबी वह यूनिफॉर में इक्वार्टो आई वाई एक्वार्टो आई एक्वार्टो आई विक देते हैं और यह थो और हम ने एक्स'd लिखी है जिसका आपने पता है वो आई जेड कहला दिये हैं तो आई जेड अवरिस पेर है तो iX एक्वार्टो इक्वार्टो आई वार्टो इन्ना है तो i plus i 2y एक्वार्टो इस वार्टो इस यहां बच्छे बास आफिक है रिंग का जो मुमिंट अपिनर्सिया है अगर एक्सेज ओफ पूटेशन दाइमीटर के बाउच होती है तो एमार इस्पेर बाई नूमांसर करेंगे नाटी एमार इस्पेर यही अगर टेंजेंट को टेंस करते हुए हो इस दाइमीटर के पैरलर तब एमार इस्पेर माई आई जो एप प्लस हेमाल स्वेर और जो लेक्शन देनर्सिया है तो यह सब चीजें आपको बहुत बारिकी से प्रैक्टिस दर्नी हैं हमें धिरिम आप परमीटर इलेक्सिस, धिरिमाग में समझ के इस्तेमाल करना होगा अगर हमारे साहथ आपने नेली थिया गया जाए है और अगब भी डाउंट है, तो हमने ये सारी चीजें, अपने जो वीडियो लेक्चर डाला है, उसमें सब समझाएं, कैपुलेशन आपूमेंट अपिनर्सिया करके साइज लिखा है, तो ये जो मुमेंट अपिनर्सिया है, इसमें निकालने में कभी लाइप आप से देखती आप अपने आपको जहने, अपनी प्रेक्टिस करें, अपना एकांथ में उस सब्जेक्ट को समझने की कोसिस करें, फिर तो आप पांच मेरें में पूरा चैप्टर रिवाइस कर सकते हैं, एक बाद बेसिक समझ लेते हैं, ये केवल हमने तो रीक का एक्जम्पिल दिया, य को डिफेरिंट डिफेरिंट बोडि में तीरीं डिफेरिंट बोडि में तो इसको समझ के दिमाग में बैठालें इव इकषी हम प्लस करेट का मदलब क्या है? सिटोरिशन क्या है? वहिए अगर आपको आपको आ इकषी का मतलब नहीं पता आइजी एम का मतलब नहीं पता आजAnto तो आप सवोत क्या है और अगर ईज्णीन का प्लस नहीं North Laughैर एस्द और शिज्टीरम कह नहीं है तबी तो आप इसमाद करोगी, कि भाई जो प्लेंड परपिंडी कुलर से, जैसे हमने ये राँ का बताया था, जिसकी लेंद राइब रबाइड प्लेंड है, तो इसके एक्रॉस हमने बताया कि अगर भाईड है, अगर हम ये ये इस एक्सेस के अबाउट राइब दा तब क् मास हैमी है कोई बताएगा ग्रास में कि इस एकस्स के इस आई एस वाल देते ही या या आई वाई के एबाओ है NL is 12.12 I X के एबाओ प्रुमेटर मेंटर से है क्या होगा है यह लैमिना है प्लेन लैमिना कोई बताएगा अंसर इसके बहुत सिंपली जब यह यहां में भी है तो सिंपल है और इसका जो मुमेंटो मिनस्या है पर्पेंडियो पूर्पेंड तो दा प्रेइन ऑफ द लेमिना दिय आई-जेट इस एक्सिस जो हमने चौब पकड़ रखिए इस एक्सिस के बहुत असानी से लगेगी आईजेट क्या निकले हैं? आईजेट नहीं होगा. एवाईज़ए अपरेंट्वेल प्रस्केवी स्वेरपोर यह आप समूसे हैं. यह इसी का फार्मुला इस तरी कैसे गुप में रटने के लिए लिखा होता है. रटना बहुत असान होता है. लेकिन सब्जेट को समझे दिन उसका सही हम यूटिलाइजेशन प्रॉब्लम्स पर नहीं कर पाते हैं. और बड़े आसानी से आपने समझ लिया. यह केवल आपको एक समझना था मेरे स्वेरपोर्ट कोयल. मेरे स्वेरपोर्ट कोयल तो उसी पैसल में समझने आ रहा है. लेकिन चुकि एक ही प्रेंट में ह और यह को एक्स एक्सेस कंसीडर कर लिया और जब उसके पर्पेंटिकुलर निकले तो पर्पेंटिकुलर एक्सेस थेवरम प्रादी. आजेड़ा गया. तो इस तरीके से जितने फॉर्मूले आपके इस चैप्टर में दिये हुए हैं आप एकवार रीड कर लो फिर उसके और दिमाग में अच्छे से बेटा लोगें और उसके बाद जब आप प्रॉब्लम्स करोगें तो बड़े इजी गोईंग हस्ते हस्ते सौर्टी चली जाएंगी. आपको हमसे पुछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. किसी से भी पुछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. इसलिए कहते हैं कि बेसिक को स्ट्रॉंग करना असली अध्याइंग करना होता है. इसलिए का मतलब है कि बेसिक स्ट्रॉंग कर लेगी. इसलिए को कहते हैं कि नॉलिज प्राप्त है. बेसिक क्लियर का मतलब होता है नॉलिज. नॉलिज को इंदी में कहते हैं ग्यान. ग्या मैंड के बारे में कहा जाता है माइड इसे स्मालेट बकेट माइड के बारे से चिपना पानी भरोगे मंत उतना ही ने कम होगा ना ज्याजा होगा दो अब गुद्दी न कहा जाता है घहरा कुआ इसमें आप अचारों बारे मिलंगा लोगे समुद्र का लेविल इतनी लगातार रिवर्स जादा के उसमें जादी रहती है उसके बाद भी उसके लेविल में अपर नहीं आता यू ट्राई टू इंटिलाईज यूर गोरी इस डियेक्ली कनेक्टिट तो यूरसेल का मतलब आपकी आइडेंटिटी जिसको मैं कहता हूँ उससे जुगा होता है और वही पूर्टी ही उसमें तश्वीर बनाता है यह बहुत बेसिक बात है जिस दिन यह समझ जाओगे तो इसको आपकों कहते हैं अकरदान निकलने के बराबर को और उस बच्चे को कोई चैनल नहीं कर सकता है जो भी कोई कमपटिशन रड़ना चाहे है वो उसमें विज़ई होंके ही रोड़ेगा जिस दिन बुद्धी का इस्तेमाल प्रोपरली करना सीख जाएगा कोई रड़के टेंपुरेरी उस ताइम पर काम चलता है लेकिन बाद में फिर आपको एड़ुजेट पढ़ाई करनी पड़ती है फिर दिमाग नहीं लगता जब एक बार नौलिज हो जाती है तो वो स्वताही मन लगता है मन माइ नहीं लग रहा है तो मन को गंट्रोल करने का सबसे वड़िया दरीका होता है बुद्धी को उटिलाइज करें और बुद्धी उटिलाइज कहां से होती है एक्ट्वालिटी को माइंड में रखने से अब मैं कुछ त्यूटीकल प्रोग्डम्स में टिकर के लाया था उसको करूं चुपी टाइम ज्यादा है नहीं है ना फिर भी दो पांच मिनट बढ़ जाईए मैं अगर देखिए मौका मिलता है तो कल भी आप आज आईएगा तो कि वीडियो आप घर में बनाने ने वह मूट नहीं बनता बनाने के कोशिस करूंगा मैं एक आप कुश्चन प्यूटिकल भी डिसकस कर दूँ जैसे इस टाइप के कुश्चन सा सकते हैं जैसे हमने कहा बेंडिंग और आपने और आप रेक्टिंगूलर क्रॉस सेक्शन देप्रेशन डिप्रेशन डेल्टा एटी मिडल भी डिस डिएनटिकनेस डी औप द वी जिए कोई रिक्टेंगलर उख बिवार व्ली में करते हों तो उसका जो इप्रेशन होता है प्लिए फंट में यदान दुब कुश्चन में घूगा कुछ एक कुछन और बहुत ही, मतलब तो क्योशन में आता हो आदम पर मिलेगा पर सेम क्रोस्टेक्षनल एरिया पॉरिगिवल लोड, दरिश्यो आप डिप्रेशन फोरिज्ट्रीम और इस्क्वैर क्रोस्टेक्षन ध्यान अगना अगर रेक्टेमुलर 2 ये सर्प्लेट बार वाली पढ़ने वाली बार में तो 3 upon pi लेकिन कुछ चला की से पेपर सेटर ने उसमें पहले सर्प्लेट को सेक्षिंगी भी लिख दिया और बार में उसने रेक्टेमुलर लिख दिया तुम दिमाग में बेठा हैं वही वाला कुछ युशने उसर बता रहा है थे 3 upon pi होता है आपने 3 upon pi लिख दिया तो ये धियान रहे कि कौन सी पहले लिखिये कौन सी बार में तो pi upon 3 हो जाएगा अगर आपने फुलट दिया तो इस ताइप की चीजों को हमें एक्सेंपल लिया कि जब भी कुछ नाब पढ़के जाएं तो को ये धियान रखें कि कौन सा पहले था कौन सा नुम्रेटर में कौन सा आ रहा है डिनॉम्रेटर में कौन सा आ रहा है मैं यहीं पे अपनी बात करता हूं